कई बार लोगों के गले में कुछ फंस जाता है लेकिन उन्हें पता नहीं होता है कि कैसे निकालना है और इस कारण कई डेथ भी हो जाती हैं।
थ्रोट में या हमारी विंड पाइप में कोई चीज़ फंस जाती है, उसकी वजह से जो हमारी विंड पाइप है उसमें एयर ट्रैप हो जाती है, ब्लॉकेज हो जाती है। जो पर्सन है वो ब्रीथ नहीं कर पाता, उसको हम चोकिंग बोलते हैं।
थूक अंदर लेते हैं तो कई बार वो नीचे चली जाती है, डिसॉल्व हो जाती है। कई बार लोग ऐसे में पानी पिला देते हैं। क्या पानी पिलाना ठीक रहता है या नुकसानदेह भी हो सकता है पानी पिलाना?
ओके, ये डिपेंड करता है सिचुएशन कैसी है। अगर पर्सन का खांसी कर रहा है, कफ कर रहा है, इसका मतलब ये है कि एयर अंदर जा रही है। कि अगर हम उसको पानी पिला देंगे, हो सकता वो दोबारा ट्रबल कर दे, जो थोड़ी बहुत ही सांस आ रही है वो भी बंद हो जाए और इससे उसकी डेथ भी हो सकती है।
नमस्कार, D5 channel hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज एक बार फिर हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं हेल्थ सेक्टर से एसोसिएट प्रोफेसर Narinder Kaur ji. नरेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you.
Narendra ji, हम अक्सर फर्स्ट एड पे आपसे बात करते होते हैं। फर्स्ट एड के बारे में आप बताती हैं, आप बताती हैं कि दुर्घटना कोई हो उससे पहले आप कैसे हेल्प कर सकते हैं लोगों की या अपने परिवार वालों की। तो इसी विषय पे आज हम, इसी उसमें हम आज चर्चा करेंगे चोकिंग पर। कई बार लोगों के गले में कुछ फंस जाता है लेकिन उन्हें पता नहीं होता है कि कैसे निकालना है और इस कारण कई डेथ भी हो जाती हैं। तो ऐसा कुछ ना हो उसके लिए आप हमें, हम इसी विषय पे चर्चा करते हैं। तो आप हमें सबसे पहले ये बताइए कि चोकिंग क्या है?
जी, चोकिंग क्या होता है कि चोकिंग में जो गले में है, थ्रोट में या हमारी विंड पाइप में कोई चीज़ फंस जाती है, उसकी वजह से जो हमारी विंड पाइप है उसमें एयर ट्रैप हो जाती है, ब्लॉकेज हो जाती है। जो पर्सन है वो ब्रीथ नहीं कर पाता, उसको हम चोकिंग बोलते हैं। उसमें क्या है, जो पर्सन जो भी विक्टम है, कुछ गले में कुछ खाना फंस गया या उसने कोई गलती से कोई चीज़ ले ली है, तो उसको हम जब वो सांस नहीं ले पा रहा तो उसको हम चोकिंग बोलते हैं।
चोकिंग होने की, चोकिंग होने की वजह क्या-क्या हो सकती है?
देखो, इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। आजकल अ, सभी लोग भाग दौड़ में रहते हैं, तो जल्दी जल्दी से खाना खाना या बहुत ज़्यादा मुंह में खाना ले लेना या अ, कुछ गले में अ, पानी बहुत ज़्यादा ले लेना, तो कुछ भी हो सकता है जो गले में फंस जाता है। अगर वो आगे नहीं निकल पाता हमारी फूड पाइप में, वो हमारी विंड पाइप में ब्लॉक हो जाता है या विंड पाइप में फंस जाता है, उसकी वजह से सांस लेने में मुश्किल हो जाती है। तो इस वजह से ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन आजकल देखने को भी मिलती है। और इसमें ये भी है, अगर किसी को प्रॉपर इसका ट्रीटमेंट नहीं है, कई बार तो ऐसा होता है कि अपने आप जो चीज़ है अगर आगे डिज़ोल्व हो, जो हमारा सलाइवा होता है जिसको हम थूक बोलते हैं, तो वो लुब्रिकेंट का काम करता है, वो मिक्स कर देता तो हम अंदर चले जाती है, फूड पाइप में वापस चले जाती है। पर कई बार क्या होता है, अगर बहुत ज़्यादा हमने कोई चीज़ ले ली है, वो डिज़ोल्व नहीं हो पा रही तो वो ब्लॉकेज कर देती है, उसकी वजह से पर्सन चोक्ड हो जाता है।
जैसा कि अभी आपने कहा कि थूक अंदर लेते हैं तो कई बार वो नीचे चली जाती है, डिसॉल्व हो जाती है। कई बार लोग ऐसे में पानी पिला देते हैं, क्या पानी पिलाना ठीक रहता है या नुकसानदेह भी हो सकता है पानी पिलाना?
ओके, ये डिपेंड करता है सिचुएशन कैसी है। अगर पर्सन का खांसी कर रहा है, कफ कर रहा है, इसका मतलब ये है कि एयर अंदर जा रही है तो फुल ब्लॉकेज नहीं हुआ तो उसको हम खांसी करते रहने देंगे। और इसमें पानी पिलाना वो अगेन डिपेंड करता है सिचुएशन के कि पर्सन की सिचुएशन कैसी है, कंडीशन कैसी है। अगर हम उसको पानी पिला देंगे, हो सकता वो दोबारा ट्रबल कर दे, जो थोड़ी बहुत ही सांस आ रही है वो भी बंद हो जाए और इससे उसकी डेथ भी हो सकती है।
कई बार ऐसा होता है कि लोग गले में हाथ डाल के निकालने की कोशिश करते हैं, कई बार बच्चे कॉइन्स भी निगल जाते हैं या कई बड़े लोग कई चीज़ें ऐसी निगल जाते हैं जो कि अंदर नहीं जा पाती है और फिर उनको लोग हाथ से निकालने की कोशिश करते हैं, तो क्या ऐसा करना चाहिए?
नहीं, ये बहुत गलत प्रैक्टिस है। इससे करने से खरा जो कंडीशन है, वो सिचुएशन है जो और और भी ख़राब हो सकती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम। अगर मैंने पहले भी बताया, अगर किसी चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है तो उसको वहीं पे छोड़ दो। जल्दी से जल्दी है जो जो विक्टिम है उसको हम हॉस्पिटल में लेके जाएंगे।
अगर गले में कुछ फंस जाता है तो पता कैसे चलता है कि हाँ ये वाकई गले में फंस रहा है, क्योंकि कई बार खाना खाते खाते खांसी वैसे भी आ जाती है।
देखो, होता है अगर कहीं वो अपना जो है बॉडी का एक रिफ्लेक्स होता है, कफिंग रिफ्लेक्स, या जिसको प्रोटेक्ट करती है। अगर कुछ फंस गया तो कफ खांसी से वो चीज़ बाहर निकल जाती है। अगर ऐसा नहीं हो रहा है, इसके कैसे पता लगेगा कि पर्सन को दिक, कुछ चोक कर गया, उसमें क्या उसको सांस लेने में बहुत मुश्किल होगी, वो बात नहीं कर सकेगा कुछ भी, और उसको कफ बहुत ज़्यादा होगी। इसके साथ और क्या होगा, अगर बहुत ज़्यादा टाइम तक हो गया तो उसकी जो स्किन है वो नीली पड़नी शुरू हो जाएगी और धीरे धीरे वो उसकी कॉन्शियसनेस है जो वो ख़त्म हो जाएगी, उसको होश नहीं रहेगा।
तो ऐसे में क्या करना चाहिए?
इसमें ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें क्या करना चाहिए, जैसे मैंने बताया, अगर बंदे को जो विक्टिम है उसको कफ हो रही है, उसको हम पहले तो होने देंगे, कफ होने देंगे अगर जो हो रही है। सेकंड थिंग, हमने ये कोशिश करनी है अगर अगर उसके साथ में कोई है कि उसके गले में फंसा क्या है। इसमें अमेरिकन रेड क्रॉस है जो उसने एक रिकमेंड किया है फाइव एंड फाइव। इसका मतलब क्या है, five blows and five thrust. इसमें हम क्या करते हैं, फाइव ब्लोज में हम क्या करते हैं, जो पीठ पे पर्सन को आगे थोड़ा झुकाते हैं और उसके पीठ पे जो शोल्डर ब्लेड्स के बीच में पांच बार हम ब्लो करते हैं, हाथ से उसको लगाते हैं कि बाहर निकले कोई। उसके बाद फाइव थर्स्ट, इसमें क्या होता है, हम एक मुट्ठी बना के उसके बाद जो नेवल होती है उसके ऊपर थंब ज़ोर से ऊपर की तरफ प्रेशर डालेंगे और जो पर्सन है उसको हम आगे झुका के रखेंगे ताकि जो चीज़ है बाहर निकल जाए। इसमें सबसे ज़रूरी है अगर ये पर्सन ये प्रोसीजर अगर कोई कर रहा है उसको पूरी नॉलेज होनी चाहिए। अगर उसको नहीं पता तो वो कोई रिस्क ना ले। इसमें एक बात और ऐड करूँगी, कई बार ऐसा भी होता है अ, अगर दो पर्सन कंपनी कर रहे हैं तो सेकंड पर्सन कर सकता है अगर उसको नॉलेज है। अगर अकेला पर्सन भी है, एक बंदा घर में अकेला है, उसने चोक कर लिया तो वो कुर्सी के ऊपर अपनी जो चेस्ट है वो भी रख के अगर ज़ोर से वो बाहर को अंदर को करेगा, वो प्रेस करेगा तो उससे भी वो चीज़ है जो बाहर निकल सकती है। लेकिन अगेन इसके बारे में पूरी अगर नॉलेज हो तभी ही करना चाहिए।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, अधूरी जानकारी बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, इसलिए जानकारी पूरी हो तभी करें, वरना डॉक्टर से जल्दी से जल्दी संपर्क करें। नरेंद्र जी, आप यहाँ आई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, धन्यवाद।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।